जैसा कि आप यहां देख रहे हैं हमने एक मंत का कलेंडर यहां पे चिपकाया है और इसके साथ हम तरह तरह के खेल खेलेंगे मेरे पास यह एक 3x3 की ग्रिड है इस ग्रिड को हम इस कलेंडर पर कहीं भी 3x3 खानों में रख सकते हैं माल लीजे मैं इसे यहां पर रखता हूँ इधर को भी 3 और इधर को भी 3 कॉलम्स हैं जो हमने इस ग्रिड में कवर दिया है यह अपने आप में बड़ा मनरंजा के खेल है जैसा कि आप यहां देख रहे हैं 10 और 12 यदि इनको हम प्लस करेंगे 22 यह बीच वाले नमबर का दो गुना होगा इसी प्रकार से यदि हम यहां देखेंगे 24 और 26 पचास यह बीच वाले नमबर का दो गुना होगा पचीस दो गुना पचास ना केवल इस लाइन में यदि हम इस प्रकार भी देखेंगे 10 और 24 34 यह बीच वाले नमबर 17 का दुना होगा यहाँ पर 12, 26, 38 यह बीच वाले नमबर 19 का दूना होगा यही नहीं यदि आप डाइगनल भी देखेंगे तो 10 और 26, 36 यह बीच वाले नमबर 18 का दूना होगा और 12 और 24, 36 यह भी बीच वाले नमबर का दूना होगा आएए अब हम एक और प्रेट देखने हमारे पास यह दो बाए दो की grid है यदि हम इसे कहीं भी calendar में कहीं भी हम इसे रख सकते हैं माल लीजिए से मैं यहां रखता हूँ तो मेरे पास जो grid आएगी अब इन में हम देखेंगे इन दोनों को डाइगनली यदि हम plus करेंगे तो हमारे पास जो sum आएगा वो बराबर आएगा पांच और तेरा अठारा और इसे प्रकार से 6 और बारा अठारा इसको हम यदि यहां रखतेंगे 17 और 25, 42, 24 और 18 भी 22 इस प्रकार से अलग अलग तरह की 4 बाए 4, 3 बाए 3 की grid बना बना कर हम इनसे तरह तरह की games खेल सकते हैं सीख सकते हैं और आप देखेंगे कि calendar में बहुत सारे दिभीन प्रकार के patterns फॉलो होते हैं जैसा कि ये भी एक pattern है इसे हम किसी भी पूरी एक line पर रख सकते हैं जो पूरी line होगी माली जैसे मैं यहां रखता हूँ अब आप देखेंगे इन सभी नंबरों को यदि जो रख इनकी average निकाली जाएगी तो वह बीच वाला नंबर 25 ही आएगी इस प्रकार से calendar में अलग अलग तरह के patterns हम बना सकते हैं और इस प्रकार की दो बायतियों की तीम बायतीम की या लंबी grids को बनाकर हम अलग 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 तरह के खेल calendar में खेल से